हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। अभी जो खबर हम लोग आपको दिखाने जा रहे हैं, यह प्रत्यक्ष रूप से तो सातवें चरण से नहीं जुड़ा हुआ है, लेकिन इसका प्रभाव सातवें चरण पर भी पड़ सकता है। ये खबर प्राथमिक शिक्षक बहाली पर असर कैसे डाल सकती है, इसका हम लोग विश्लेषण करेंगे। वास्तव में ये खबर हेडमास्टर की नियुक्ति से संबंधित है, जो कि हेडमास्टर की नियुक्ति आप लोग को पता होगा कि बीपीएससी के थ्रू हो रही है और उसमें परीक्षा लेकर, एग्ज़ाम लेकर ही बहाली की जाएगी, उससे संबंधित है। ये आज के हिंदुस्तान अखबार में छपा है। आप में से कुछ लोगों ने इस खबर को कल ही देखा होगा, लेकिन विस्तार से जब इस खबर को देखिएगा तो आपको लगेगा कि बात तो सही कही जा रही है। एक्चुअली पटना हाई कोर्ट में इस पर केस किया गया था। इसको हम लोग इसी खबर को आपको दिखा रहे हैं। ये आज के हिंदुस्तान में छपा है, पटना एडिशन में, पेज नंबर फोर पे ये खबर छपा हुआ है। इस खबर में मुख्य रूप से जो हेडमास्टर की बहाली होनी है उस पर ही ये खबर छापी गई है। पटना हाईकोर्ट ने प्रारंभिक राजकीयकृत स्कूलों के हेडमास्टरों की नियुक्ति एवं अन्य सेवा शर्तों को निर्धारित करने वाली नई नियमावली को बेअसर करार देते हुए उसे प्रारूप नियमावली का दर्जा दिया है। यानी कि हेडमास्टरों की बहाली के लिए जो नई नियमावली तैयार हुई थी, उस नियमावली को पटना हाईकोर्ट ने स्पष्ट रूप से कह दिया है कि यह नियमावली बेअसर है, किसी काम की नहीं है। क्यों किसी काम की नहीं है? क्योंकि ये नियमावली सरकार ने 2021 में प्रकाशित किया था और इसी तरह से एक नियमावली सरकार ने प्राथमिक शिक्षक बहाली के लिए एक नियमावली 2020 में प्रकाशित किया था। आप लोग को याद है, जिसको हम लोग नियमावली 2020 के नाम से जानते हैं और अभी जो सरकार नियमावली बना रही है उसको नियमावली 2022 के नाम से जानते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा है कि न्यायमूर्ति पीबी बैजंत्री तथा न्यायमूर्ति पूर्णेंदु सिंह की खंडपीठ ने अब्दुल बाकी अंसारी की ओर से दायर याचिका को निष्पादित करते हुए आदेश दिया। कोर्ट ने कहा कि 18 अगस्त 2021 को जारी की गई बिहार राजकीयकृत प्रारंभिक स्कूल हेडमास्टर नियमावली को प्रारूप के तौर पर प्रकाशित करने तथा अगले दो माह के भीतर लोगों से आपत्ति एवं सुझाव आमंत्रित करने को कहा है। साथ ही आपत्ति एवं सुझाव पर विचार कर अंतिम नियमावली तैयार करने को कहा है। एक्चुअली हुआ क्या था कि ये जो बहाली हो रही है इसमें अनुभव मांगा गया है, आठ साल का अनुभव मांगा गया है। इस पर एक आदमी ने केस कर दिया पटना हाई कोर्ट में और जो केस किया उसमें उन्होंने यह कहा है कि सरकार ने जब यह नियमावली बनाई, आप देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है, कोर्ट ने सरकार से ये पूछा था कि 18 अगस्त 2021 को कानून का जब दर्जा दिया गया था इस नियमावली को, तो क्या इस प्रारूप को प्रकाशित करते समय लोगों से आपत्ति एवं सुझाव मांगे गए थे या नहीं। यानी कि आपने सरकार को, कोर्ट ने कहा है कि आपने जब 2021 में नियमावली को प्रकाशित किया था तो नियमावली को प्रकाशित करने से पहले क्या आपने लोगों से सुझाव मांगा था? जिन लोगों पे यह नियमावली असर करेगी उन शिक्षकों से सुझाव मांगा था या नहीं मांगा था? सरकार ने कहा कि नहीं, हमने तो सुझाव नहीं मांगा, हमारी तो जैसी मर्जी वैसे हम जब चाहते हैं वैसे कोई नियमावली बना देते हैं।
तो कोर्ट ने कहा है कि जब इस तरह की बात है तो यह नियमावली कहलाएगी नहीं, यह ड्राफ्ट कहलाएगी। जाइए आप नई नियमावली तैयार कीजिए, लोगों से उस नियमावली पर आपत्ति मांगिए, उसके बाद उसमें संशोधन कीजिए और तब जो फाइनल नियमावली प्रकाशित होगी वो होगी नियमावली। यानी कि सरकार को अच्छे तरीके से फटकार लगा दिया हाई कोर्ट ने कि आप अपनी मर्जी से कोई भी नियमावली कैसे बना सकते हैं। यहाँ तक कि आप पहले कीजिए कि ड्राफ्ट को प्रकाशित कीजिए, उस पर लोगों से आपको सलाह मांगनी है और जो सलाह मिलेगी उस सलाह के आधार पे नियमावली को तैयार करना है। हालाँकि सरकार ने सातवें चरण में इस पर थोड़ी सी सीख सीख जरूर ली है कि इस बार शिक्षक संघ से सलाह जरूर लिया है, लेकिन सलाह भी किससे लिया है? जो ऑलरेडी शिक्षक हैं, जो जिनको सातवें चरण में वास्तव में शामिल होना है, जो अभ्यर्थी है, उन, उनके पास न तो सलाह देने की कोई योग्यता है, न वो इस क्षमता में है कि सलाह दे सके। उनको बस भेड़ बकरी की तरह जो भी नियमावली आएगी उसको स्वीकार कर लेना है, चाहे वह नियमावली 2020 की तरह घटिया नियमावली क्यों न हो जो पूर्णतः एकेडमिक आधार पर बहाली का समर्थन करती हो। तो फिर देखिए आगे क्या होता है। लेकिन सातवें चरण में सरकार ने फूक फूक के कदम रखा है, सलाह तो लिया है इस बार। अब देखिए आगे क्या होता है। उम्मीद की जा रही है कि जनवरी के महीने में आपको सातवें चरण का नोटिफिकेशन देखने के लिए मिले, लेकिन अभी भी सुनने में वही है कि हाई स्कूल पहले आएगा, जो बात पहले बराबर कहते आए हैं कि हाई स्कूल पहले आएगा और प्राथमिक बाद में आएगा।